ऑलराइट, welcome back. कैसे हम सब? आज का वीडियो हमारा एक डेड फ़ोन पे है। आ, इस फ़ोन में Low Booting का इशू है। जब हम डीसी में कनेक्ट करके इसकी बूटिंग चेक करते हैं तो बूटिंग बहुत लो लेता है। इसमें Dual Power IC है पी एम सिक्स सिक्स ज़ीरो और सिक्स सिक्स ज़ीरो एल। इसको हमें डिटेल में समझना पड़ेगा कि बूटिंग का इशू क्या होता है। जब हम पावर की प्रेस करते हैं तो फ़ोन की जो डीसी रीडिंग्स आती हैं उसको कैसे समझना है। इस फ़ोन में Low Booting है तो मैंने एक एक चीज़ को डिटेल में बताया कि Low Booting के कारण आ, क्यों आपका फ़ोन ऑन नहीं होता, उसकी Low Booting के रीजंस क्या हो सकते हैं। और एक एक लाइन को मैंने बताया कि आपके पास अगर फ़ोन आता है तो उसको आप इजीली रिपेयर कर सकते हो। और एक छोटा सा अपडेट है, 9 तारीख से हम लाइव क्लासेस शुरू कर रहे हैं। इस सिलेबस के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पे क्लिक करके अपना सिलेबस और डिटेल्स ले सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
आज अपने पास जो फ़ोन है ये है Redmi Note 7। Problem इसमें है कि ये अभी डेड कंडीशन में है। डीसी की रीडिंग्स को हमें चेक करना होगा ताकि ये पता लग सके कि हमको काम कहाँ पे करना है। अगर Low Booting हुई तो अलग जगह पे काम होगा, अगर हाई बूटिंग हुई तो अलग होगा। सभी चीज़ों का अलग कॉन्सेप्ट होता है। जैसे ही हम इसका पावर की शॉर्ट करेंगे कुछ रीडिंग्स हमको मिलेगी। यहाँ पे रीडिंग है 2.56 के अराउंड, ये रीडिंग ले रहा है। इसका मतलब है ये Low Booting है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि Low Booting के रीज़न क्या होते हैं। एक फ़ोन है जैसे कि ये Redmi Note 7 है, इसमें Dual Power IC है। एक यहाँ पे लगा है जो P M six six zero L और एक यहाँ पे लगा है, ये है पी एम सिक्स सिक्स ज़ीरो। ये दो पावर आईसी है। सबसे पहले हमने इसमें डीसी कनेक्ट किया। डीसी कनेक्ट करने के बाद हमने यहाँ पे शॉर्ट किया इसका पावर की, ताकि हम कंजप्शन देख सकें। पावर की जैसे ही हमने शॉर्ट किया तो डीसी में रीडिंग मिली टू पॉइंट समथिंग मिली एम्पियर, जो कि बहुत लो रीडिंग है, Low Booting है। इसको आप समझेंगे कि वीपीएच इस फ़ोन में बन रहा है। वीपीएच क्या होता है? जो बैटरी कनेक्टर की पॉजिटिव सप्लाई है 3.7 या 4.2 वोल्टेज जो हमने डीसी से दिए, तो चार्जिंग आईसी जो भी है इन दोनों में से एक ये पावर आईसी है, एक ये है, इसमें से एक आईसी चार्जिंग का भी काम करता है। तो ये वाला आपका charging IC plus power IC है, ये है पी एम सिक्स सिक्स ज़ीरो। अभी यहाँ से आप देखो कि वीपीएच जनरेट होंगे। वीपीएच जनरेट होने के बाद पावर की पे वोल्टेज आएंगे, वोल्टेज आएंगे, हम इसको शॉर्ट करेंगे तो डीसी रीडिंग लेना शुरू करेगा, आपके दोनों पावर आईसी ऑन होना शुरू होंगे। बट यहाँ पे देखिए आपकी डीसी में रीडिंग क्या थी, बहुत कम थी, कंजप्शन एम्पेयर का बहुत कम था। तो उसका रीज़न क्या है? यहाँ पे सबसे पहले एक चीज़ आपको याद रखना है कि जब हम पावर की को प्रेस करते हैं तो एक पावर हो या दो हो या हो तीन, फर्स्ट ऑफ ऑल वो ट्राई करेंगे आपके सीपीयू को टर्न ऑन करने के लिए।
सीपीयू को ऑन करने के लिए पावर छोड़ेंगे। वो बक पावर भी होगी, एलडीओ पावर भी होगी। <clears throat> लेकिन Low Booting कंडीशन में एक चीज़ फर्स्टली आपको याद रखनी है कि हमको बक पावर पे ध्यान देना है। जब बक पावर जनरेट होते हैं तो रीडिंग्स लेता है। बक पहले जनरेट होंगे, फिर एलडीओस भी होंगे, उसके बाद आपका सीपीयू ऑन होगा। अगर बहुत Low Booting है तो आपको चेक करना होगा इन कॉइल्स पे, एक दो तीन चार पाँच छः कॉइल्स यहाँ पे, छः सात उधर हैं और पाँच छः यहाँ पे कॉइल्स लगी हैं। तो उसमें से एक आधा वीपीएच का भी होगा, लाइट का भी होगा। तो बट हमको देखना है कि कौन सी लाइन को चेक करें। इसमें बहुत Low Booting है तो बेसिक सी बात है कि इसमें पावर नहीं जनरेट हो रही है। अब हमको ये कंफर्म करना होगा कि कौन सा पावर आईसी ख़राब है या कौन सी लाइन में प्रॉब्लम है। इसको कंफर्म करने के लिए सबसे पहले एक चीज़ देखिए, अगर किसी एक कॉइल पे भी वोल्टेज जनरेट होते, जैसे इस कॉइल पे वोल्टेज जनरेट हुए तो वो सीपीयू को मिले तो डीसी में कुछ रीडिंग्स आएंगी। दो पे हुए थोड़ी ज़्यादा रीडिंग आएगी, तीन कॉइल पे हुए थोड़ी सी ज़्यादा आएगी। कौन सी कौन सी कॉइल पे होती है, कैसे आपको टेस्टिंग करना है, ये मैं आपको बताऊंगा मेरी प्रेजेंटेशन से, जो मैं अपने स्टूडेंट्स को आ, सिखाता हूँ क्लास के रिलेटेड में। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं, समझते हैं इसकी Low Booting को आप कैसे सॉल्व कर सकते हो। तो यहाँ पे देखो, मैंने इसका पावर की एक बार फिर से शॉर्ट कर दिया, एक वायर से शॉर्ट कर दिया। शॉर्ट करने के बाद इसमें वोल्टेज प्रोवाइड कराएंगे, डीसी से यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। अब पावर की शॉर्ट है, डीसी हमने कनेक्ट कर दी, तो अब हमको लाइंस चेक करनी है। आप सीधा चेक करोगे तो सीधा आपकी मर्जी है, उसमें आप ढूंढ नहीं पाओगे कि कौन सा पावर ख़राब है। हम क्लास की प्रेजेंटेशन से देखते हैं जिससे ईजिली आप फॉल्ट फाइंड कर सकते हो। ये इसका वर्किंग प्रोसेस है, काम करने का तरीका जो मैंने अपने स्टूडेंट्स को सिखाया है। उसके बाद नेक्स्ट है इसका ट्रबल शूटिंग। इसका मतलब होता है कि आप faultfinding और जब ट्रेसिंग करेंगे तो किस तरीके से करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हमने इसमें बैटरी कनेक्टर से कुछ वोल्टेज दे दिए, तो हमको पता है कि यहाँ पे वोल्टेज जनरेट हो गए। उसके साथ ही वीपीएच जनरेट हो जाएगा। वीपीएच इसमें बन रहा था, आप चेक करना चाहें तो हम चेक भी कर सकते हैं। उसके बाद हम पावर की शॉर्ट के बाद का प्रोसेस देखते हैं। यहाँ पे बोर्नियो में आएंगे और सिर्फ चार्जिंग डाटा ओपन करेंगे हार्डवेयर सोल्यूशन में, जहाँ पे हमको इसका डाटा मिल जाएगा कि वीपीएच को, आ, कौन सी इंडक्टर पे है या कौन से कैपेसिटर पे है। एक बार हम कंफर्म कर लेते हैं कहीं वोल्टेज लो तो नहीं है, देखने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस वाले कैपेसिटर पे या इस कॉइल पे हम चेक कर सकते हैं। तो चलिए चेक कर लेते हैं। यहाँ पे 4.2 वोल्टेज है, जैसे आप ऊपर देख सकते हैं।
ये भी वीपीएच के कैपेसिटर होते हैं जो पावर के साइड में लगे होते हैं। अभी नेक्स्ट चलते हैं, उससे आगे क्या करना है। यहाँ पर वीपीएच जनरेट हो रहा है, अगर नहीं होता है तो पी एम सिक्स सिक्स ज़ीरो को मैं चेंज कर देता। उसके बाद मैंने पावर की शॉर्ट कर दिया। हमने देखा कि मैंने एक वायर से पावर की को शॉर्ट कर दिया। अब मुझे चेक करना है V R E G B O B voltage. ये भी वी पी एच की तरह एक वोल्टेज होती है जो वी पी एच का लोड कम करने के लिए फ़ोन में आपको मोस्टली क्वालकॉम में देखने के लिए मिलती है। इसको चेक करने के लिए स्कीमेटिक्स ओपन करेंगे। आप power I C P M six six zero L का कोड कॉपी कर सकते हैं या पी एम सिक्स सिक्स ज़ीरो का कर सकते हैं, दोनों में से कोई भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे सीधा लिखना चाहें बी ओ बी, बी ओ बी मैंने लिखा यहाँ पे और फॉरवर्ड किया तो ये लाइन है। यहाँ पे कोई कैपेसिटर कुछ कंपोनेंट नहीं है तो फॉरवर्ड करते हैं। यहाँ पे इसका पर चेक कर सकते हैं आप और नेक्स्ट करते हैं। यहाँ से बन रही है ये वोल्टेज, तो इन दोनों कैप्स पे हम चेक करेंगे। सी एट ज़ीरो टू पे चेक कर लेते हैं। इसकी लोकेशन यहाँ पर है। बोर्ड में जब हम देखेंगे तो ये रहा कैपेसिटर। इस पे हमको वोल्टेज कंफर्म करना है कि वोल्टेज कितना है। पावर की ऑलरेडी शॉर्ट है, डीसी इसमें लगी हुई है, तो इस पे हम वोल्टेज देखेंगे। ये ग्राउंड वाली साइड है और इस साइड वोल्टेज है zero point two three eight. Actually में यहाँ वोल्टेज होना चाहिए थ्री पॉइंट फोर से लेके थ्री पॉइंट सेवन तक हो सकता है, तो इतना इस पे वोल्टेज होना चाहिए, बट इसमें वोल्टेज है नहीं। यहाँ पे एक फॉल्ट हमें थोड़ा सा कंफर्म हो गया कि V R E G B O B नहीं बन रहा है तो P M six six zero L ख़राब हो सकता है। अगर ये नहीं बनता तो हम P M six six zero L को देखेंगे। अगर आपका फॉल्ट यहाँ पे सोल्यूशन नहीं होता है, जिस भी फ़ोन में ये दोनों पावर आईसी लगे हैं, तो उसके बाद भी आप थोड़ी बहुत टेस्टिंग कर सकते हैं। जैसे इसमें हमको एक फॉल्ट मिला P M six six zero L ख़राब हो सकता है। अगर दूसरा कोई फ़ोन है इससे आगे टेस्टिंग करना है तो एस फोर और एस फाइव को हम चेक कर सकते हैं। ये भी चेक हो जाएगा कि पी एम सिक्स सिक्स ज़ीरो अगर ख़राब हुआ आपके फ़ोन में तो वो भी प्रॉब्लम में हो सकता है। तो उसके लिए हमें चलना है पी एम सिक्स सिक्स ज़ीरो पे। यू पाँच सौ एक इसका कोड है, यहाँ लिखेंगे यू फाइव ज़ीरो वन।
फॉरवर्ड करेंगे एक बार और, बक लाइन तक हम फॉरवर्ड करेंगे। ये एल डी ओ लाइंस नहीं बनेगी क्योंकि बी ओ बी वोल्टेज भी नहीं बन रही है जो हमने अभी देखी थी। बट हमको अभी बक लाइन पे एल एल डी ओ और H L D O line check करना है जो एस फोर और एस फाइव है। ये वाली कॉयल है एल सिक्स ज़ीरो फोर, हम एक कैपेसिटर पे चेक कर सकते हैं सिक्स ज़ीरो फाइव पे। तो यहाँ पे लगा है एक कैपेसिटर, चलिए इस पे चेक करते हैं क्या कुछ वोल्टेज जनरेट हो रहे हैं। ये एल एल डी ओ कोई वोल्टेज नहीं, बाकी की कॉइल्स पे चेक करना चाहें तो चेक कर लेंगे, कोई वोल्टेज जनरेट नहीं हो रहा है। पावर की ऑलरेडी हमने शॉर्ट किया हुआ है, वोल्टेज जनरेट होने चाहिए। इसके हिसाब से, प्रेजेंटेशन के हिसाब से आप एक एक लाइन चेक कर सकते हैं, कौन सी लाइन से क्या इशू आते हैं। मैंने सब यहाँ पे नोट किया है कि कौन सी लाइन पे कितना वोल्टेज रहेगा और कौन कौन से ट्रैक आप चेक कर सकते हैं जिससे आपको पता चले कौन सा आईसी ख़राब हो सकता है। इस साइड पे भी जो आईसी लगा है P M six six zero L, इसकी भी कोई वोल्टेज जनरेट नहीं होगी क्योंकि बी ओ बी भी नहीं बन रही है। वी पी एच इसमें ओके है। तो यहाँ भी कोई वोल्टेज नहीं है, उस पावर आईसी पे भी कोई वोल्टेज नहीं है। हमको पता चला कि इसमें V R E G B O B missing है जो P M six six zero L से बन रही है। तो हम मेनली एल को रिमूव करेंगे और इसमें नया पावर आईसी या फिर स्क्रैप से निकाल के सेम पावर आईसी डालेंगे ताकि हम फ़ोन को ऑन कर सकें। उसके बाद हम चेक करेंगे फ़ोन ऑन होता है या नहीं। अच्छे से क्लीन कर लेंगे। एक दूसरा बोर्ड है मेरे पास, इसमें भी P M six six zero L लगा है यहाँ पे, इसको हम निकाल लेंगे। ये ग्लास आईसी है, आप आयरन से क्लीन करेंगे थोड़ा सा रिस्की होता है, स्क्रैच हो जाता है। अगर एसएमडी से करेंगे तो ईजिली हो जाएगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं एसएमडी से कर रहा हूँ तो एसएमडी से भी आप कर सकते हैं।
रिबॉलिंग प्रोसेस करेंगे, इसको रिबॉल कर लेंगे। यूनिवर्सल से करें तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपके पास एसएमडी है और सॉरी दूसरी स्टेंसिल है इसकी पर्सनल, तो उससे भी कर सकते हैं। बॉल्स आप एक बार कंफर्म कर लें, देख लें, कुछ छोटी भी होती है, जैसे यहाँ पे थोड़ी बॉल छोटी थी तो हम थोड़ा सा जो बॉल है स्टेंसिल में बची हुई वो यूज़ करके आप उसको फिक्स कर सकते हैं। तो ऐसे रिबॉल हो गया, फिक्स कर देंगे वापस। रोजिन का यूज़ करें तो रोजिन स्मोक यूज़ कर सकते हैं, रोजिन स्मोक यूज़ नहीं करना है तो पेस्ट यूज़ कर सकते हो आप। तो ऐसे यहाँ पे बैठ गया है। अभी फिर से थोड़ा सा फ़ोन ठंडा होने के बाद हम इसमें वोल्टेज देखते हैं। ये वोल्टेज नहीं बन रही थी, अभी 3.3 वोल्टेज जनरेट हो रहे हैं। पावर की हमारा शॉर्ट है 1.3, 2.0, 0.87, यहाँ भी वोल्टेज जनरेट हो रहे हैं। फ़ोन को ऑन करके देखेंगे, फर्स्ट लोगो, सेकंड, और अभी फ़ोन ऑन हो गया।